भागो, बचाओ, दाम तुम दाम तुम।
देखो उसको खुद को ही लगा, बोलते ना जैसे को तैसा, यही होता है।
सुबह का तैयारी कर रही हो क्या अभी का? अच्छा चूट के रख दे रहे हो ताकि
चूट के रख दे रहे हैं फ्रिज में, ऐसे रखने में वो होते हैं।
तो क्या करोगे, मेथी का पकौड़े बनाओगी?
नहीं पराठे। Hello friends and welcome back to my channel.
पराठे।
कैसे हो आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे हो कि मैं भी बहुत ही अच्छी हूँ और हमेशा की तरह बिंदास हूँ। और आज सैटरडे इवनिंग का व्लॉग है ये, मॉर्निंग का व्लॉग जहाँ मैंने फिनिश किया था, उसके बाद वीडियो की एडिटिंग की, उसके बाद उसे पोस्ट किया और सेम डे से ही मैंने इस व्लॉग को कर लिया है कंटिन्यू। और अभी हम जस्ट बाज़ार जाके आए हैं क्योंकि संडे को जनरली आपने देखा है कि मैं सारी सब्जियां वगैरह पारिक जी ला करके देते हैं और मैं उसे क्लीन करती हूँ। बट आज सीन ये है कि हमारा थोड़ा ऐसा मूड था कि संडे के दिन हम थोड़ा सा रेस्ट करेंगे, आराम से लेट से उठेंगे। पारिक जी भी लेट से उठेंगे, मैं भी थोड़ा आराम आराम से उठूँगी। और सब्जियाँ जो है ना वो हम अभी रात को ही लेके आ गए हैं, मार्केट गए थे और उसे क्लीन करके बढ़िया से और बस फ्रिज में स्टोर करना बाकी, क्लीन करके एक साइड में मैंने रख दिया। ये कौन सा तरीका चलने का? अरे
मैं नहीं गिराया।
झूठा। मान जा, देख अब सच्ची की लगी ना,
नहीं,
झूठा। और इसको दे के कब आएगा ये
वो कल नहीं होगा।
कल नहीं दोगे मुझे पता है।
ठीक है, आ जाऊंगा।
खा क्यों रहा है? इसको भूख लग गई क्या? यहाँ पे मेथी, पालक, धनिया सबकी सफाई हो चुकी है और इन सबको साफ किया है हितांश पारिक ने, है ना? आ शाबाश। ये क्या है हितांश?
पता नहीं, ये दिखाओ दिखाओ,
ये तूने तोड़ा है।
ये देखो, ये मैंने तोड़ा है। भागो भागो, बचाओ, दाम तुम दाम तुम।
वो ही है। बाहर चल रही है मूवी, इसलिए मैं एकदम अंदर आके रूम बंद करके बात कर रही हूँ ताकि मैंने YT का ऐसा है ना, यूट्यूब का ऐसा है कि कब किस जगह पे कहाँ कॉपीराइट दे दे कोई भरोसा नहीं है। इसीलिए मुझे याद है कि मेरा फर्स्ट चैनल जो है ना उसमें मैं लाइव कर रही थी और वो लाइव के टाइम पे बहुत दूर से कहीं से, बहुत ही दूर से कहीं से कोई म्यूज़िक की आवाज़ आ गई और मुझे कॉपीराइट मिल गया। तो इसलिए मुझे बड़ा डर लगता है, मैं बहुत ध्यान रखती हूँ कॉपीराइट का। बहुत अंधेरा सा हो रहा है।
अरे यार ये तो अंधेरा हो ना हो, ये तो ऐसे ही जगबुझ जगबुझ करेगी। ये पता नहीं पारिक जी को क्या प्रॉब्लम है, मिस्त्री को भी नहीं बुलाते हैं, इसको ठीक भी नहीं करवाते हैं। अब या तो मैं कल मैं ही फ़ोन करूँगी। चलो कोई नहीं, अंधेरे में बातें कर लेते हैं, थोड़ा इधर आ जाती हूँ। तो आज है वीकेंड, तो बच्चों ने कहा है कि कुछ अच्छा सा बनाओ, तो मैं सोच रही हूँ कि बेबी कॉर्न बना लेती हूँ, क्रिस्पी चिली बेबी कॉर्न, और साथ में चाउमीन बना लेती हूँ, नूडल्स बना लेती हूँ।
तो सबसे पहले मैं बना रही हूँ क्रिस्पी चिली बेबी कॉर्न। उसके लिए मैं क्या कर रही हूँ ना, बेबी कॉर्न को इस तरह से छोटे छोटे पीसेस में कट कर रही हूँ। अब बेबी कॉर्न को मैंने वॉश कर लिया है। वॉश करने से क्या है ना, हल्का सा इसमें मॉइस्चर आ जाता है। और उसके बाद इसमें मैं यहाँ पर मैदा डाल रही हूँ। तो यहाँ पे एक्चुअल में कॉर्नफ्लावर डाला जाता है, तो कॉर्नफ्लावर मेरे पास नहीं है, तो इसके ऑल्टरनेटिव में मैदा डाल सकते हैं, चावल का आटा डाल सकते हैं, क्योंकि हमें एक सिर्फ कोटिंग देनी है बेबी कॉर्न को, ताकि वो थोड़ा सा क्रिस्प आ जाए उसके अंदर। तो अगर सही ढंग से कोटिंग ना आए तो हल्का सा पानी इस पर स्प्रिंकल कर दीजिए, बस एक पतली सी कोटिंग आ जाए वैसा हमें इसे प्रिपेयर करना है। अब तेल को कर लेंगे अच्छा हाई फ्लेम पे एकदम बढ़िया से गरम, और उसके बाद बस लो फ्लेम करेंगे और उसको एकदम अच्छा क्रिस्पी क्रिस्पी होने तक इसे फ्राई कर लेंगे। और इस तरह से ना हमें अलग अलग खुला खुला इसमें डालना है ताकि ये आपस में ऑयल में चिपके ना। तो ये बेबी कॉर्न देखिए हल्का गोल्डन सा ब्राउन सा आ गया है इस पर एक कलर। तो बस इसे मैं निकाल लेती हूँ। और इसे मैंने दो राउंड में, दो बैचेस में फ्राई किया है ताकि ये खुले खुले रहें, चिपके ना और बहुत अच्छे से क्रिस्पी क्रिस्पी फ्राई हो, इसलिए मैं इसे दो बैचेस में फ्राई कर रही हूँ। दूसरी तरफ यहाँ पर नूडल्स जो हैं, पहले पानी गर्म किया, उसके अंदर थोड़ा तेल डाला, रिफाइंड ऑयल, और उसके बाद नूडल्स इसमें डाल दिए हैं ताकि वो बॉईल होते रहे। एक साइड में हल्का सा बॉईल करूँगी, ज़्यादा बॉईल मैं नूडल्स को नहीं करती हूँ, वरना वो एकदम गुच्छे गुच्छे से हो जाते हैं, बढ़िया नहीं बनते हैं। और ये जो ऑयल था ना पूरा का पूरा मैंने दूसरे बर्तन में निकाल दिया है। सिर्फ एक चम्मच ऑयल लिया और उसके अंदर हमें तैयार करनी है ग्रेवी। तो यहाँ ऑयल में मैंने डाल दिया है प्याज और कैप्सिकम एक साथ में, और उन्हें थोड़ा सा हल्का सा हम जस्ट फ्राई कर लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे 4 तरह के सॉस, यानी कि tomato sauce, chilli sauce, soya sauce और एक सॉस नहीं है बल्कि वो है विनेगर। तो ये 4 चीज़ें हम इसके अंदर में डालेंगे। फिर मैंने इसमें करीब आधा ग्लास पानी डाल दिया है और इसमें मैं डालूँगी 2 ग्रीन चिली तोड़ करके डालूंगी, जो कि सिर्फ पारिक जी को ज़रूरत है, हम तीनों को बिल्कुल भी इसकी ज़रूरत नहीं होती है। और बाद में इसमें मैंने बेबी कॉर्न ऐड कर दिया है, नमक डाल दिया है और साथ में बस सब 2 मिनट इसे हम पकाएंगे तो हो जाएगा ये तैयार। देखिए अभी इसकी जो ग्रेवी है ना थोड़ी थिन है, ये जब थोड़ा पक जाएगा ना तो ये थिक हो जाएगी। और अगर आपको बिना ग्रेवी का बनाना हो ना तो थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर पानी में डालकर इसमें डाल दीजिए तो ये बिना ग्रेवी का हो जाएगा। तो देखिए ये बिल्कुल तैयार है।
हल्की सी इसमें मैं चीनी डालूंगी ताकि ये थोड़ा सा टैंगी टेस्ट के साथ थोड़ा थोड़ा मीठा भी टेस्ट आ जाए।
चप्पल चिपक रही थी, चिप चिप कर रहे, मैंने क्या क्या चिप चिप कर रहा है, पैर में चिप चिप कर रहा है, चिप चिप कर रहा है, क्या चिप चिप कर रहा है।
ये इतना तेज आपको लगा है और आपको पता भी नहीं है कि कैसे लगा है।
तो देखे नहीं, फिर देखे खून आ रहा है, तो खून की वजह से चिप चिप कर रहा है, पैर में चप्पल चिपक जा रही है गोंद की तरह। तो पता नहीं,
ये इन्फेक्शन ना हो जाए, इन्फेक्शन हो गया तो अंदर मवाद जम जाएगा और बहुत दर्द होगा।
लोहे
अरे लोहे से लगी है क्या?
मुझे नहीं पता क्या ऐसे लगी।
आप महान हो।
<laughs>
क्या आदमी है, हंस रहा है आदमी।
कर रहा हूँ रुको ना, मैं कर रहा हूँ।
मैं करूं क्या?
लग रहा है क्या?
नहीं कुछ नहीं, दो दे तू दो दे।
तो चलो भाई वापस आ जाते हैं रसोई में। मैंने क्या किया है, बहुत सारा तेल लिया है, अच्छा खासा 3 से 4 चम्मच तेल लिया है और उसमें प्याज, पत्ता गोभी, गाजर, शिमला मिर्च, बीन्स ऐसे लंबे लंबे काट करके और इन्हें फ्राई कर लिया है। थोड़ा जब हल्का सा हाफ कुक हो जाए ना, उसके बाद इसके अंदर में मैंने नमक डाला है और नमक थोड़ा ज़्यादा करके डाला है क्योंकि चाउमीन का जो क्वांटिटी है ना उसके हिसाब से प्लस वेजिटेबल्स के हिसाब से, दोनों के हिसाब से मैंने डाली है। और ब्लैक पेपर पाउडर भी थोड़ा ज़्यादा करके डाला है क्योंकि थोड़ा सा ब्लैक पेपर पाउडर से ना चाउमीन का जो टेस्ट है बहुत ही अच्छा आता है। और इसमें मैं सॉस डालूंगी, चिली सॉस डाल रही हूँ, टोमेटो सॉस, सोया सॉस और साथ ही विनेगर। और सारे सॉसेस डालते ही इतनी गजब की खुशबू आ रही है ना, मैं कि क्या बताऊँ। और बस इसके अंदर मैं नूडल्स मैंने डाल दिए हैं। तो नूडल्स मैंने ना जब नूडल्स कुक हो गए थे तो मैंने उन्हें जो उनका उसका पानी था वो निकाल लिया था और उसके बाद 4 से 5 ठंडे पानी से इसे 4 से 5 बार धो लिया। 4 से 5 बार जो ठंडे पानी से हम जब धोते हैं ना तो इसके ऊपर की साइड में जो स्टार्च होता है वो हट जाता है और जिसकी वजह से जो नूडल्स हमारे होते हैं वो बिल्कुल खुले खुले से बनते हैं। अगर आप ऐसा नहीं करते हो ना तो एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। आप जब भी नूडल्स बनाओ उसको एकदम अच्छा ठंडा करके मैंने 4 से 5 बार पानी से बढ़िया से धो, साफ़ पानी से, और उसके बाद नूडल्स बनाओ। देखना आपके नूडल्स जो है ना बिल्कुल हक्का चाव एकदम जो होते हैं ना रेस्टोरेंट वाले खुले खुले वैसे वाले बनते हैं। देखिए अभी मैं मिक्स कर रही हूँ थोड़ा सा बैचेस में 2-3 बार में, और उसके बाद फाइनल जो रिजल्ट होगा ना वो आप देखिएगा बिल्कुल खुले खुले से बहुत ही बढ़िया नूडल्स बनेंगे। तो अच्छी तरह से मिक्सिंग कर ली है और 2 से 3 मिनट पे ना मीडियम फ्लेम पे इसे पका लिया है। और आप देख सकते हो नूडल्स मेरे कितने अच्छे बने, बिल्कुल खुले खुले से एकदम बहुत ही बढ़िया, बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसे बने हैं। तो आइए आप भी हमारे साथ रेस्टोरेंट स्टाइल बेबी कॉर्न और नूडल्स एंजॉय करिए हमारे साथ।
Got for you what you want most.
The cow. Continue. Dearly beloved. If
Pareek ji feedback तो दो।
बढ़िया,
बढ़िया बना। और ये baby corn
wonderful, to the power beautiful.
अच्छा। रात के बज गए हैं 11:30 और इन सबको किसी को सोना नहीं है, पर मुझे आ रही है नींद। ये लोग सारे के सारे ना अभी भी नहीं फुल ऑन एनर्जी में नहीं है। देखो अभी वासी ले रहा था, मुंह बंद कर लिया। नींद तो आ रही है पर किसी को सोना नहीं है, ये सोच के कि कल तो संडे है, कल संडे है, जितना मजे लेना है सोना, लेट सोना है, इनको मजे करना है। और मुझे तो नींद आ रही, मैं जा रही हूँ सोने के लिए। और आज का व्लॉग कर रही हूँ मैं यहीं फिनिश। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट व्लॉग में, till then bye bye. Video अगर थोड़ी सी भी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा, और अगर मेरे चैनल पर न्यू है तो please subscribe my channel, bell icon को जरूर प्रेस करिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड करूँ तो नोटिफिकेशन आपके पास जल्दी से पहुँच जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।